दोस्तों, आज मैं आपको shahrukh khan की तीन ऐसी फिल्म के बारे में बताऊंगी जो कंफर्म हो चुकी है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। नंबर वन पे Don three. Don three Indian cinema की one of the most awaited action film होने वाली है। Don 3 shahrukh khan की आने वाली एक ऐसी फिल्म है जिसके लिए अंदर ही अंदर सभी लोग बेसब्री से वेट कर रहे हैं। अगर Don 3 अच्छी बनकर आती है तो फिल्म बॉक्स ऑफिस पे काफ़ी अच्छी कलेक्शन करने वाली है। और डायरेक्टर फरहान अख्तर इस फिल्म की आइडिया लॉन्च कर चुके हैं और करंटली वो इस फिल्म के स्क्रीन पर लिख रहे हैं। जी हाँ, जो उनकी फिल्म आने वाली थी जिले जरा उस फिल्म को अभी के लिए होल्ड पर रखी गई है और अभी फरहान अख्तर Don 3 बनाने वाले हैं। ये फिल्म आपको 2024 या 2025 में देखने को मिल सकती है। नंबर टू पे है jawan. jawan shahrukh khan की आने वाली एक्शन फिल्म होने वाली है। फिल्म का अनाउंसमेंट टीजर बहुत ही ज़्यादा कमाल की लग रही है और अनाउंसमेंट टीजर में shahrukh khan का लुक बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लग रहा है। वैसे ये फिल्म पैन इंडिया फिल्म होने वाली है जिस फिल्म को 200 करोड़ की बड़ी बजट के साथ बनाई जा रही है और इस फिल्म में आपको shahrukh khan डबल रोल करते हुए दिखाई देने वाले हैं, जिसमें shahrukh khan बाप और बेटे का रोल खुद ही करने वाले हैं। और इस फिल्म में दीपिका शाहरुख के वाइफ का रोल करने वाली है और इस फिल्म को रिलीज की जाएगी सेकेंड जून को रिलीज करने वाले हैं 2023 के मौके पर। नंबर थ्री पे Pathaan. Pathaan shahrukh khan की आने वाली एक बड़ी स्पाइस ट्रेलर फिल्म होने वाली है और यह फिल्म 2018 के जीरो फिल्म के बाद shahrukh khan की अब बिग फिल्म होने वाली है। इस फिल्म में हम सभी को shahrukh khan, Deepika Padukone और John Abraham दिखाई देने वाले हैं लीड रोल में। और इस फिल्म में shahrukh khan इंडिया के एजेंट का रोल करते हुए दिखने वाले हैं और दीपिका पादुकोण भी इस फिल्म में एक एजेंट का रोल करने वाली है। और इस फिल्म में सलमान खान भी नजर आने वाले हैं। एक्सीडेंटेड कैमियो में राज टाइगर और मजा आने वाली है। और इस फिल्म को रिलीज की जाएगी 25 जनवरी 2023 को। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितना एक्साइटेड है हमें कमेंट करके जरूर बताएं।